नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं three function shower set with thermostat function, जिसमें हम ओवरहेड शावर होता है, हैंड शावर होता है और वाटर आउटलेट स्पाउट होता है। और अगर इसकी खासियत की बात करें तो इसमें बटन स्विच होता है जिसके थ्रू हम ऑपरेट करते हैं, जिसमें रेन शावर होता है, हैंड शावर होता है और मोनो बबलिंग होता है, जो हम वाटर के टच को फील कर सकते हैं। अब इसमें देखिए, अगर हम बॉक्स ओपन किए हुए हैं और इसमें देखिए ये सब सारे प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करते समय हमें मिलते हैं। जैसे ही ओवर शावर का पाइप है और ये पाइप ऐसा होता है कि हम इसको घटा बढ़ा सकते हैं। ये हैंड शावर है, ये हैंड शावर हैंग करने के लिए होल्डर है, ये आपका लेग है और ये ओवरहेड शावर है। अगर आप देखें तो इसके जो ओवरहेड शावर है ये लमसम 12 इंच का है। बारीक पॉइंट्स हैं, इस बारीक पॉइंट से जब पानी आता है तो पानी के टच को हम फील कर सकते हैं। और ये मिक्सचर का सेट है, ये थर्मोस्टेट होता है और इसमें देखिए चाइल्ड लॉक दिया गया है और पानी के टेम्परेचर को 40 डिग्री पे हम रोक सकते हैं। और ये बटन ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू काम करता है। इसमें थ्री बटन दी गई हैं, जिसमें एक हम स्पाउट को ऑपरेट करते हैं, दूसरा हैंड शावर को ऑपरेट करते हैं और तीसरा ओवरहेड शावर को। और ये लेग है, लेग में देखो एक जाली दी गई है जिससे कोई भी बाहरी कण उसके अंदर ना जा पाए, जो ख़राब ना करे उसके कार्टेज को। और देखो लेग को इस हिसाब से हम सेट किया जाता है। अच्छा, लेग जो है इसमें रिंग रिंग दिया गया है, रबड़ इसलिए होता है कि वो वाटर को लीक ना होने दे। ये देखो पाइप को हम घटा और बढ़ा सकते हैं साइज़ को, और पाइप को हम इस हिसाब से इसको इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले हमें पाइप को हल्का सा निकाल के उसको लगा लेना चाहिए, जैसे इंस्टॉल करते समय दिक्कत ना हो। देखो छः इंच का पॉइंट दिया गया है जो नॉर्मली वॉल मिक्सचर के पॉइंट होते हैं, और ये फ्लोर हाइट से लमसम सैंतीस इंच पे दिया गया है। और ये आप देख सकते हैं छः इंच पे पॉइंट्स बने हैं जो नॉर्मल वॉल मिक्सचर के पॉइंट्स होते हैं। और इस हिसाब से हम लगा लेते हैं। और जब ये पॉइंट हम बना रहे हों तो हमें वाटर लेवल का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जिससे हमारा ये जो लेवल है वो अप एंड डाउन ना हो। और इसमें एल एल की से हम इसको टाइट करते हैं, जिससे हमारा प्रोडक्ट वो मूव ना करे, ऊपर नीचे दाएं बाएं ना मूव करे। देख सकते हैं जैसे ये टेम्परेचर कंट्रोल का पॉइंट है। ऐसे हम इसके ओवरहेड शावर का जो रेल है वो हम इंस्टॉल करते हैं प्रॉपर तरीके से।
ये देख सकते हैं। इंस्टॉल करते समय आप इसको निकाल भी सकते हैं, निकाल के आप आराम से सेट कर लीजिए, क्योंकि पाइप हैवी होता है और लंबा होता है, जिससे हमें इंस्टॉल करने में दिक्कत होती है। और इस पाइप को हम ये जो होल्डर है इसमें हैंग करते हैं, जिससे पाइप की मजबूती बनी रहे, जिससे पाइप लंबा होने की वजह से वो हिले ना। देखो इस हिसाब से इसको इंस्टॉल किया जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और ये पाइप जो है आप अप एंड डाउन कर सकते हैं। ये हैंड शावर है। हैंड शावर का पाइप बहुत ही फ्लेक्सिबल है और इस हिसाब से उसको इंस्टॉल किया जाता है और इसको होल्डर में हम लोग हैंग कर देते हैं। और ये ओवरहेड शावर हम ऐसे इंस्टॉल करते हैं। अच्छा, ओवर ओवरहेड शावर जो है वो एडजस्टेबल है, वो दाएं बाएं ऊपर नीचे हम कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि बहुत खूबसूरती के साथ इंस्टॉल कर दिया गया है। और ये पॉइंट्स हम आपको दिखा रहे हैं, हैंड शावर्स के लिए होता है, ये ओवरहेड शावर और ये स्पाउट्स के लिए पॉइंट बने हुए हैं ऑपरेट करने के लिए। देखो इसका स्पाउट यहाँ पे दिया गया है। फिर से एक नया वीडियो दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं, आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय, thank you.